Hello friends, welcome to Tubeaffairs. आशा करता हूँ आप लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। इस वीडियो में बात करेंगे banking awareness, banking financial awareness 12 से 21 मई तक के बीच में जो इंपॉर्टेंट बैंकिंग फाइनेंशियल और इकोनॉमिकल अवेयरनेस बने हैं, ये उसका वीडियो है, यानी बैंकिंग मई का सेकेंड वीडियो है। अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए तो वीडियो को एक बार ज़रूर देखिएगा, आपके banking exam के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, Which financial service company partnered with Nira to provide personal loan up to rupees 1 lakh to its customer through Nira mobile app? तो कौन सी वित्त सर्विस कंपनी ने अपने ग्राहकों को 1 लाख ऋण देने के लिए नीरा से पार्टनरशिप किया है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन 1, मुथूट फाइनेंस। तो Muthoot Finance has partnered with Nira to provide personal loan up to rupees 1 lakh. देख लेते हैं इसके डिटेल के बारे में। तो Muthoot Finance Limited collaborated with Nira, एक बैंगलोर बेस्ड फिनटेक स्टार्टअप है that will provide loan up to 1 lakh from Muthoot Finance through the Nira app. तो नीरा फिनटेक ये ऑफर करती है स्मॉल पर्सनल लोन को उन मतलब जो सैलरीड कस्टमर है जिनका मिनिमम सैलरी है 12,000 या उससे, उससे ज़्यादा, तो उन्हें ये शॉर्ट मतलब small personal loan up to rupees 1 lakh ये प्रोवाइड करेगी। तो मुथूट फाइनेंस जिसके मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? जॉर्ज अलेक्जेंडर मुथूट, हेडक्वार्टर है कोची केरला में, और नीरा का हेडक्वार्टर है बेंगलोर में। दूसरा क्वेश्चन है, Which bank partnered with Geojit Financial Services to provide a single account equivalents of saving demat and trading account? तो किस बैंक ने एकल खिड़की तीन थ्री इन वन अकाउंट बचत खाता, डीमैट खाता, ट्रेडिंग खाता ग्राहकों को प्रदान करने के लिए जियोजित फाइनेंशियल सर्विसेज से समझौता किया है? इसका सही जवाब होगा option second, PNB, Punjab National Bank. तो Punjab National Bank has partnered with Geojit Financial Services to provide a single account, मतलब एक ही अकाउंट में सेविंग्स रहेगा, डीमैट खाता और ट्रेडिंग अकाउंट्स तीनों रहेगा। तो पंजाब नेशनल बैंक के एमडी सीईओ कौन है? मल्लिकार्जुन राव, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में। और जियोजित का हेडक्वार्टर कहाँ है? कोची केरला में। Which bank's mobile app in partnership with Shivrai Technologies launched Farmizo Khata, a farm accounting mobile app? तो किस बैंक ने मोबाइल ऐप, किस बैंक के मोबाइल ऐप ने शिवराय टेक्नोलॉजी के साथ मिलकर फार्मिजो खाता ऐप को लॉन्च किया है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, योनो। तो योनो फ्रॉम SBI। तो SBI YONO from SBI has partner with Shivrai Technologies for launching Farmizo Khata for purchase, harvest and production decision. ये सारी सुविधा ऐप पर मिलेगी। फार्म अकाउंटिंग ऐप है कृषि के लिए, कृषि, कृषि ऐप कृषि के सहायता करेगा ये। तो उसके लिए फार्मिजो खाता ने SBI YONO के साथ टाइप किया है, पार्टनरशिप किया है। कैंडी किस बैंक का ऐप है? केनरा बैंक। आई मोबाइल किस बैंक का ऐप है? आईसीआईसीआई बैंक का। और मोबाइल प्लस किस बैंक का ऐप है? आईडीबीआई बैंक का। SBI से रिलेटेड दो न्यूज़ और है। SBI cards and payment services has raised for 445 crore by using bonds. तो बॉन्ड के जरिए इसने रेज किया है 455 करोड़।
दूसरा जो है एस बी आई से news, S B I State Bank of India made a partnership with HyperVerge to obtain its technology called video K Y C solution. मतलब जो भी के वाई सी फुल ये होता है, नॉर्म्स होता है, उसको वीडियो के द्वारा सॉल्व करने के लिए, मतलब वीडियो के वाई सी सॉल्यूशन के लिए हाइपरवर्ज से पार्टनरशिप किया एस बी आई ने। इससे क्या होगा कि मतलब बैंक जाने के लिए फिजिकली वेरिफिकेशन ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो वीडियो के वाई सी सॉल्यूशन के लिए हाइपरवर्ज के साथ एस बी आई ने, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने टाई अप किया है। तो ये तीन न्यूज़ होते हैं एस बी आई से। पहला कि फार्मिजो खाता एस बी आई योनो, दूसरा S B I cards has raised 445 crore by using bonds, और तीसरा है S B I partnership with HyperVerge for e K Y C और वीडियो के वाई सी सॉल्यूशन के लिए। एक छोटा सा न्यूज़ आर बी आई से। तो government of India in consultation with RBI decided to issue sovereign gold bond for fiscal year 2022, यानी कि sovereign gold bond will be issued in 6 tranches from May 2021 to September 2021, यानी 6 महीने के लिए ये गोल्ड सोवरेन गोल्ड बॉन्ड को इशू किया गया है। Question 4, which financial institution enabled foreign inward remittance advice FIRA digitally for Indian merchants? तो भारतीय व्यापारियों के लिए किस डिजिटल भुगतान प्रदाता ने फीरा को स्वचालित किया है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन डी, ऑप्शन 4, पेपाल। तो PayPal enabled foreign inward remittance advice FIRA for Indian merchants. मतलब इससे क्या होगा, जो इनवर्ड रेमिटेंस है या फिर जो भी पेमेंट रिसीव किया जाएगा उसका एक वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट रहेगा एज अ प्रूफ। तो FIRA is a document that acts as a proof for all inward remittance and payments received from abroad. मतलब digitally allowing Indian merchants to download their monthly digital जो जिसको बैंक के द्वारा इशू किया जाएगा। और ये किसके साथ पार्टनरशिप हुआ है? पेपाल, पेपाल के साथ। दो फिर देख लेते हैं एक न्यूज़ और गूगल पे से। Google Pay launched international money transfer for its United States users. मतलब यूएस में जो यूजर्स हैं उनको मनी ट्रांसफ़र करने के लिए इंडिया और सिंगापुर में गूगल ने गूगल पे यूज़र का इस्तेमाल कर पाएंगे। Using this feature Google Pay user in the US can transfer money to Google Pay users in India and Singapore. और ये किसके साथ टाइप किया है? वाइज और वेस्टर्न यूनियन के साथ। तो पेपाल और गूगल पे से दो न्यूज़ बनते हैं। Which bank were recently in March, uh, sorry May 21 excluded by RBI from the second schedule of RBI Act 1934? तो आरबीआई ने किस बैंक को आरबीआई अधिनियम 1934 की दूसरी अनुसूची से बाहर कर दिया है? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी, लक्ष्मी विलास बैंक। तो लक्ष्मी विलास बैंक को RBI excluded from the second schedule of RBI act 1934। क्यों किया गया? जैसे लक्ष्मी विलास बैंक का जो मर्जर हुआ था last year DBS bank of India में, तो लास्ट ईयर ही किया गया था। इस वजह से इसको इस चीज़ से, मतलब इस कैटेगरी से जो कि सेकंड शेड्यूल है आरबीआई एक्ट 1934, इससे बाहर किया है under section 45 of banking regulation act 1945। और नवंबर में ही गवर्नमेंट ने on the advice of RBI has imposed a 30 day moratorium for Lakshmi Vilas Bank with restricted cash withdrawal of 25,000 per depositor. और उसी समय आरबीआई, आरबीआई ने टी एन मनोहरन को एडमिनिस्ट्रेटर के रूप में लक्ष्मी विलास बैंक के लिए ये नियुक्त किया था 30 दिन के लिए।
आरबीआई से दूसरा न्यूज़ है, RBI has cancelled the licence of United Cooperative Bank, जो कहाँ है? वेस्ट बंगाल में, बांगन बागनान वेस्ट बंगाल में है, because it does not have adequate capital and earning prospect to pay its present depositors for fully. तो इस वजह से इसका लाइसेंस कैंसिल किया गया आरबीआई के द्वारा। क्वेश्चन सिक्स है, NABARD allocated a record high amount of 1236 crore under rural infrastructure development fund for rural road connectivity projects in which state. तो नाबार्ड ने किस राज्य को रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड के तहत 1236 करोड़ रुपए देने रुपए दिए हैं? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन सी, असम। तो असम को 1236 करोड़ रुपए दिए हैं under rural infrastructure development fund by NABARD. पिछले वीडियो में क्या देखा था हमने कि उसने वेस्ट बंगाल को दिया था आरआईडीएफ फंड के तहत। तो National Bank for Agriculture Rural Development provided a record high amount of 1236 crore from its rural infrastructure development fund of fiscal year 21। किस लिए? Rural connectivity projects, road and bridges के लिए असम को। नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? 1982, हेडक्वार्टर मुंबई है और इसके चेयरमैन कौन है? जी आर चिंताला। लोन से एक न्यूज़ और है, एडीबी से, Asian Development Bank has committed 3.92 billion dollar in sovereign loans for 13 projects to India. इसके साथ साथ इंक्लूडेड है 1.8 billion dollar in projects to support government of India corona virus disease pandemic response. Covid covid pandemic response के लिए भी 1.8 बिलियन डॉलर इसके साथ साथ है और nine three point nine two billion dollar for sovereign loans for 13 projects in India. Which small finance bank announced a new feature called I Choose My Number to enable its customer to choose their favorite number for saving or current account? किस लघु वित्त बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए आई चूज माई नंबर बचत और चालू खाता के लिए एक नई सुविधा शुरू की है? इसका सही जवाब होगा option D, Jan small finance bank. तो Jan small finance bank announce a new feature called I choose my number. तो मतलब बैंकिंग को सिंपल और पर्सनलाइज करने के लिए अपने कस्टमर के लिए ये सुविधा शुरू की है, मतलब कि वो अपने अकाउंट नंबर के लास्ट के 10 डिजिट को अपने अनुसार चुन सकेंगे। The customer can choose their favourite number as 10 digit number in the account. तो जन स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु में। What was the approximate amount of export made by India in the month of April 2021? तो अप्रैल 2021 में भारत का निर्यात लगभग कितने का रहा था? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, 30.63 बिलियन डॉलर, तीस दशमलव छः तीन बिलियन डॉलर। ये रहा amount of exports made by India in month of April 2021। और ये report किसके द्वारा जारी किया गया? Union Ministry of Commerce and Industry. उसने ये report किया कि जो एक्सपोर्ट वैल्यू है इसमें थ्री फोल्ड का इंक्रीमेंट हुआ है पिछले साल से, मतलब अप्रैल 2020 से।
मार्च 2020 से अप्रैल 2021 में थ्री फोल्ड का इंक्रीमेंट हुआ है 230.63 बिलियन फ्रॉम 10.36 बिलियन, यानी कि इसमें बढ़ोतरी हुई है कितनी, 60.29%। तो एक्सपोर्ट में जो इंक्रीमेंट हुआ है वो 60.29% का इंक्रीमेंट हुआ है फ्रॉम लास्ट ईयर अप्रैल 2020 से। Due to healthy growth in sectors like gems and jewellery, electronic goods, jute, leather, handicrafts and engineering. जबकि इंपोर्ट में कितनी बढ़ोतरी हुई वो भी थ्री फोल्ड इंक्रीज हुआ 2020 के कंपैरिजन में, उसमें रहा 45.72 बिलियन, 45.72 बिलियन डॉलर। तो जिसकी वजह से ट्रेड डिफिशिट मतलब difference of export and import कितना रहा 15.10 बिलियन डॉलर। तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट, तो ये जो वैल्यू था परसेंटेज वैल्यू किसके द्वारा जारी किया गया? अंकटैड ने एक report जारी किया ग्लोबल ट्रेड अपडेट। इसमें यह कहा गया कि India has perform better in imports and export in the first quarter of 2021, यानी global trade is expected to grow by 16% in 2021। और ग्लोबल इकोनॉमी का क्या report रहा, श्रैंक बाय मतलब इसमें कमी हुई है 4.3% इन 2020। और commerce and, commerce and industry ministry ने एक और चीज़ जारी किया, जो India's monthly wholesale price index है डब्ल्यू पी आई इन्फ्लेशन, वो रहा 10.49% अप्रैल में, मतलब कि 11 साल तक में सबसे ज़्यादा हाई रेट पर रहा ये wholesale price index. W P I inflation was 10.49%। Question 9 है, which insurance company launch the first of its kind portal integrated partner onboarding solution I P O S to its customer? तो किस इंश्योरेंस ने अपने ग्राहकों के लिए digital partner onboarding solution I P O S launch किया है? इसका सही आंसर होगा option C, Edelweiss, Edelweiss general insurance. तो एडलविस जनरल इंश्योरेंस इसका सही जवाब होगा। An insurance tech startup has launched integrated partner onboarding solution, an industry first digital end to end partner onboarding solution. IPOS is a fully automated portal dedicated to all partner related onboarding requirements of agents and brokers. PayPoint India, इससे भी एक रिलेटेड न्यूज़ है। PayPoint India made a partnership with General Insurance to provide affordable COVID-19 health insurance policy to its customer in rural India. Under this partnership, health insurance coverage up to rupees 2 lakh is made. Which bank introduced two new first of its kind digital banking solution called Smart Service and IntelliSign to replace physical documentation procedure? तो कौन से बैंक ने दो नई सुविधाएँ स्मार्ट सर्व और इंटेलिसाइन को लॉन्च किया है? इसका सही जवाब होगा option D, HSBC bank. HSBC Bank India has launched two new services digital banking solution called Smart Serve and IntelliSign for for replacing the जो फिजिकल डॉक्यूमेंटेशन प्रोसीजर होता है उसको कम करने के लिए।
Which bank move to a fully digitized loan processing system for MSME and agriculture product loans? तो किस बैंक ने एमएसएमई और कृषि उधारकर्ताओं और कृषि ऋण के लिए डिजिटल लोन प्रोसेसिंग सिस्टम को लॉन्च किया है? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, आईडीबीआई बैंक। तो आईडीबीआई बैंक हैज़ लॉन्च्ड, मतलब it move to a fully digitized loan processing system for MSME and agriculture product loans. तो एमएसएमई और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट लोन्स के लिए ये डिजिटलाइज किया है लोन सिस्टम को आईडीबीआई बैंक ने। आईडीबीआई बैंक का हेडक्वार्टर का है मुंबई में और इसका सीईओ कौन है? Rakesh Sharma. What is India's position in the insurance technology market in the Asia Pacific region as per the report released by S&P Global Market Intelligence? इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी। पिछले वीडियो में बताया गया था कि कौन सा इंश्योरेंस है जो वर्ल्ड में थर्ड ग्रोइंग है, वो था एलआईसी। इसमें एस एन पी ने S and P Global Market Intelligence report India is the second largest insurance technology after China, मतलब एशिया पैसिफिक में। और इंश्योरेंस प्रीमियम है इंडिया में फिस्कल ईयर ट्वेंटी में इसका टोटल वैल्यू रहा कितना? एक सौ सात बिलियन डॉलर, हंड्रेड सेवन बिलियन डॉलर रहा इंश्योरेंस प्रीमियम का वैल्यू फिस्कल ईयर ट्वेंटी में। आरबीआई के द्वारा एक न्यूज़ है, in May RBI mandated PPI interportability, यानी कि मतलब पीपीआई इंटरपोर्टेबिलिटी क्या है, एक वॉलेट प्रीपेड से दूसरे वॉलेट प्रीपेड में ट्रांसफ़र करने के लिए। Under section 18 all licensed prepaid payment instrument PPI mobile wallets issued to give the card holders of full KYC PPIs and mobile wallet such as Paytm, PhonePe and MobiKwik. मतलब कि एक डेडलाइन दिया गया है कि 31 मार्च 2022 तक सभी पीपीआई प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट का इंटरपोर्टेबिलिटी होगा, मतलब कि एक अलग से एक मोबाइल वॉलेट से दूसरे मोबाइल वॉलेट में पैसे मतलब ट्रांजैक्शन भेज सकेंगे, पैसे का ट्रांजैक्शन हो सकेगा। साथ साथ ये भी क्या है, the maximum amount outstanding in full KYC PPI, जिनका मतलब ऑलरेडी प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट पे केवाईसी हो चुका है फुली वेरिफिकेशन, तो उसमें वो अब 1 लाख से बढ़ाकर 2 लाख रुपए तक पैसा रखने की सीमा दी गई है बाई आरबीआई। मतलब पहले था 1 लाख रुपए, अब यह है 2 लाख रुपीज़। फिर है आरबीआई, और इसके साथ साथ आरबीआई ने ये भी परमिट किया है कि जो फुल केवाईसी पीपीआई रहेगा मोबाइल मतलब मोबाइल वॉलेट और पेमेंट कार्ड से कैश विड्रॉवल भी किया जा सकेगा। एटीएम पे, एटीएम में, माइक्रो एटीएम में, पीओएस टर्मिनल पे कैश विड्रॉवल भी हो सकेगा, जिसका मिनिमम लिमिट है 2000 पर ट्रांजैक्शन, मैक्सिमम लिमिट है 2000 पर ट्रांजैक्शन, और ओवरऑल लिमिट रहेगा महीने में, एक मंथ में 10,000 पर मंथ पर पीपीआई। तो ये कुछ नॉर्म्स अपने सर्कुलर में आरबीआई ने निकाला था कि 31 मार्च 2022 तक के दूसरे वॉलेट में लेन देन की सुविधा देने का निर्देश दिया है सभी पीपीआई को, यानी prepaid payment instruments mobile wallets companies को।
अब कुछ वन लाइनर्स देख लेते हैं। Which organisation formulated the Asia Pacific Tax Hub to enhance international cooperation for strengthening global tax administration? Asian Development Bank. Which bank entered into a strategic tie-up with UAE based Mashreq Bank to facilitate money transfer between UAE and India? Federal Bank. RBI appointed as the executive director of RBI who will be in charge of HR management department, Jose J. Kattoor. SEBI, Securities and Exchange Board of India, issued guidelines for top 1000 listed companies to provide report of environmental effects due to the company on a mandatory basis from fiscal year 2023, यानी वित्त वर्ष 2023 से ये निर्धारित किया जो 1000 लिस्टेड कंपनीज हैं उन्हें report देने के लिए कि एनवायरमेंटल इफेक्ट्स क्या क्या हो रहे हैं, ड्यू टू कंपनी से क्या क्या हो रहे हैं। India's GDP was projected to grow by how much percent in 2021 as per World Economic Situation and Prospect Report, जो किसके द्वारा दिया जाता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा, वो रहा 7.5%। The payment bank that partner with digital gold provider Safe Gold to launch Digi Gold for investing in gold, Airtel Payment Bank. Which organisation developed the National Digital Financial Infrastructure NADI with next generation network infrastructure like 5G and Edge Cloud with SDN, Software Defined Networking, IDRBT. IDRBT established by RBI in 1996. Banking technology. Which bank recently launched a micro website to provide data of various COVID-19 related emergency needs to its employee? Bank of Baroda. Who will head a technical group on social stock exchanges constituted by SEBI, recommended not to allow the political and religious organization to track in to trade in stock exchanges? वो है हर्ष कुमार मनवाला। तो ये था 12 से 21 मई तक के बीच में Banking Financial awareness. आपको video कैसा लगा please like, share and comment. So thank you very much for watching. Thank you.